हेलो फ्रेंड्स, देखो ये करवा चौथ के एक दिन पहले हम लोग पेट्रोल पंप पे गए थे पेट्रोल भरवाने। बहुत भीड़ थी वहाँ पर। हमने थोड़ी देर इंतज़ार करने के बाद पेट्रोल भरवाया और करवा चौथ की सामान के लिए हम बाज़ार गए। बहुत उत्साह रहता है, कोई त्यौहार आता है तो तो हम लोग यहाँ पर जो सबसे अच्छा मार्केट है टीचर कॉलोनी, वहाँ पर गए। सुहाग का सामान लिया था और काफ़ी सारा सामान लिया था, सब्ज़ी वगैरह ली थी, क्योंकि दूसरे दिन हस्बैंड आते हैं तो सारा सामान तैयार रहता है तो उन्हें नहीं जाना पड़ता और वो थकते नहीं हैं। इसी तरह से देखो हम जा रहे हैं सामान लेने। मैंने ज़्यादा मेहंदी भी नहीं लगाई, इसी वजह से हमें नहीं पता था मम्मी की तबीयत ख़राब हो जाएगी और हमें उन्हें अस्पताल लेकर जाना पड़ेगा। हम अस्पताल उन्हें लेकर भी गए करवा चौथ के दिन ही, इसीलिए मैं ज़्यादा मेहंदी भी नहीं लगा पाई थी। मैंने सिर्फ शगुन की ये मेहंदी लगाई थी देखो। और लेकिन हम लोग मम्मी को लेके गए और वहाँ डॉक्टर थोड़ी देर पहले ही उठ गया था। उसके बाद हम मम्मी को दूसरे डॉक्टर के पास लेके गए, लेकिन संडे होने की वजह से वहाँ भी काम नहीं हुआ। फिर हताश होकर घर आ गए। मैंने जल्दी जल्दी पुए के लिए घोल करा, उसमें शक्कर डालकर आटे में और गलाने के लिए छोड़ दिया, क्योंकि उस टाइम तक तीन बज चुके थे। खीर बना ली थी मैंने फटाफट आकर, और उसके बाद पूड़ी का आटा गूंद कर और पूड़ी निकाल ली थी। दोस्तों क्या होता है, यदि अपन कहीं जाते हैं, मजबूरी में किसी दिन नहीं जाना चाहते लेकिन जाते हैं और काम हो जाता है तो बहुत अच्छा लगता है। लेकिन डॉक्टर भी नहीं मिला तो बहुत बुरा लग रहा था। जैसे तैसे मैंने पूजा का सामान तो बनाना ही था, क्योंकि करवा चौथ थी तो पूजा तो करनी ही थी। तो आटा गूंद कर पूड़ी बनाई और इस तरह से मैंने बहुत ही थकान होने के बावजूद भी सारा काम किया। हालांकि हस्बैंड और बेटी ने थोड़ी बहुत मदद करी, लेकिन काम नहीं हुआ था तो बहुत बुरा लग रहा था, क्योंकि आज ले जाना पड़ेगा मम्मी को। जब मैं वीडियो डाल रही हूँ तब अब बस थोड़ी देर बाद हम लोग निकलेंगे और मम्मी को वापस दिखाने जाएंगे। लेकिन मैं बता रही हूँ कि करवा चौथ था, मुझे नहीं पता था कि भूखे प्यासे होने के बावजूद हम जाएंगे और डॉक्टर थोड़ी देर पहले ही उठ चुका है, नहीं मिलेगा। उसके बाद दूसरे डॉक्टर के पास जाएंगे तब भी काम नहीं हुआ और मम्मी की हालत थोड़ी नाजुक ही थी। आ, मन भी नहीं हुआ पूरा कुछ तैयार होने का। जैसे तैसे मैंने पूजा करी बिना तैयार हुए ही। पहली बार करवा चौथ था दोस्तों ऐसा जो मैं बिना तैयार हुए हैं, नहीं तो इतना तैयार होते हैं करवा चौथ के दिन तो कि पूरे सोलह श्रृंगार करने की सोचते हैं हम लोग। मेरे मेहंदी भी ज़्यादा नहीं लगी थी, लेकिन कोई बात नहीं, पर मम्मी के डॉक्टर मिल जाता तो मुझे बहुत अच्छा लगता। लेकिन कोई बात नहीं, कभी-कभी अपने मन का नहीं होता है। और घर आकर बहुत बुरा लगा। ये मैं पुए बना रही हूँ क्योंकि हम लोग पुआ और पूड़ी से ही करवा चौथ मैया का पूजन करते हैं। और मैं शुरू से अकेली ही रही हूँ। मैं पहले सतना में हम लोग नौकरी करते थे, तब वहाँ पर कोई नहीं करता था करवा चौथ, तो शुरू से ही घर में किया है करवा चौथ, तो अकेले ही करने की आदत है, कहीं नहीं जाती हूँ। अब मैं पुए निकाल रही हूँ। और दोस्तों इस तरह से मैंने अपना ये पहला करवा चौथ है, तीस बत्तीस साल हो गए, इतने सालों में पहला करवा चौथ है जो मैंने बिना तैयार हुए मनाया होगा। थकान इतनी हो गई थी कि तैयार होने का मन ही नहीं हुआ था, क्योंकि हम लोग दो तीन डॉक्टर के चक्कर काट कर आए थे और डॉक्टर भी नहीं मिले। देखो पुए कितने अच्छे बन गए हैं ये। उसके बाद मैंने जैसे तैसे शाम को पूजा के लिए जो करवा चौथ मैया की तैयारी कर रखी थी, सारा उनने सजा रखा था, वो अच्छा हुआ मैंने पहले से ही सजा रखा था, नहीं तो उनकी भी तैयारी नहीं हो पाती। परंतु वो तो सब सजी हुई थी, मैंने उन्हें फटाफट जमाया और इतनी भी हिम्मत नहीं थी कि मैं उसकी वीडियो ले सकूं। ऊपर गए, करवा चौथ की पूजा करी, चंद्रमा को अर्घ दिया, हस्बैंड ने पानी पिलाया, बस नीचे आए तो उन्होंने एक गिफ्ट दिया, उसकी ज़रूर वीडियो ली है मैंने ये। तो मेरे पास अभी घड़ी नहीं थी, स्कूल जाने में टाइम देखने में बहुत दिक्कत होती थी, तो उन्होंने घड़ी दी, मुझे बहुत अच्छा लगा। और इस तरह से दोस्तों ये करवा चौथ बिना तैयार हुए ही पूजा के निकला है मेरा। कोई बात नहीं, अगली बार होंगे अच्छे से। और देखो हस्बैंड ने ये कितना अच्छा, बहुत ही अच्छा गिफ्ट मिला है मुझे, यूज़फुल गिफ्ट है ये, मुझे बहुत अच्छा लगा ये। ये देखिए ये घड़ी, इसे आज मैं पहन कर भी गई थी school. Thank you, thank you for watching.